भारत मा के तीन सुकोमल फूल हुए निवचावर हस्ते हस्ते जूल गए थे फासी के फंदों पर हुए मात्र वेदी पर अर्पित तीन सूर्मा हसकर विदा हो गए तीन वीर देयश की अमर धरोहर दाग दुस्मन का किला जाएंगे मरते मरते जिन्दा दिल सब को बना जाएंगे मरते मरते हम मरेंगे भी तो दुनिया में जिन्दगी के लिए सब को मर मिटना सिखा जाएंगे मरते मरते सर भगत सिंग का जुदा हो गया तो क्या हुआ काउम के दिल को मिला जाएंगे मरते मरते ये बोल थे अमर शहीद भगत सिंग के जिन्होंने हिंदुस्तान और यहां के वासिंदों के जिगर में वो आजादी की आगफों की जिसकी लोग 1947 तक धढ़कती रही भगत सिंग की उठाई इंकलाबी आवाज आखिरकार वो सुबह लेकर आई जब हिंदुस्तान के सरजमी पर आजादी का सबेरा आया देश को आजाद हुए 75 वर्ष हो गए हैं जिसको लेकर देश भर में आजादी का अमरित महोत्सो मनाया जा रहा है ये नजारा यूपी की राजधानी में आयोजित अमरित महोत्सो कारिक्रम का है जिसे उत्तर प्रदेश संस्कृत विभाग की तरब से आयोजित किया गया है आजादी के अमरित मौसब के अंतरगत संस्कृती विभाग एक बड़े कारिकरम का आयोजन कर रहा है इस वक्त मैं 1994 पे हूँ इस कारिकरम की तस्वीरे मैं आपको दिखा दूँ कि कारिकरम का नाम शहीद दिवस रंग्दे बसंती कारिकरम रखा गया है और इसके अंतरगत शहीद आजम भगत संग पर आधारित अभिलेक परदर्शनी जो है वो दिखाई जाएगी तमाम तयारियां मैं आपको दिखा दूँ किस तरीके से उनको याद किया जा रहा है कहीं न कहीं जो देश की संस्कृती है उसको बढ़ावा देने की तैयारी है और आपको बता दे कि 23 मार्च 1931 के दिन ही शहीद आजम भगत सिंग राजगुरू और सुखदेव ने हस्ते हस्ते भारत की आजादी के लिए फारसी का फंदा चूमा था इसी को व्रहत दिस्तर पर मनाने की तैयारी की गई है संस्कृती विभाग द्वारा और अगर इस कारिक्रम की बात की जाए जो 1094 पर ये कारिक्रम आयोजीत होना है अगर इस कारिक्रम के मुख्य अजदी की बात की जाए तो मुख्य सच्चिव उत्तरपदेश शासन दुर अमर वीर शहीदों को शत्षत नमन इस तरह की एक प्रदशनी लगाई जाएगी तो कुल मिलाकर जो शहीद दिवस है उसको व्रहत दिस्तर पर मनाने की तैयारी जो है वो संस्कृती विभाग कर चुका है और कहीं न कहीं जो देश के प्रती शहीदों की जो शद्धांजली शहीदों की तस्वीरों से पूरे पांडाल को सजाया गया है जिन पर अमर बलिदानियों के कहे वो शब्द अंकित हैं जिनके बल्बुते देश को आजादी की राह मिली जिन्दगी तो सिर्फ अपने कंधों पर जी जाती है दूसरों के कंधों पर तो सिर्फ जनाजे उठ जाते हैं लिख रहा हूं मैं अंजाम जिसका कल आगाज आएगा मेरे लहू का हर एक कत्रा इंकलाब लाएगा अब शेक पांडे की रिपोर्ट टेली इंसाइडर लखनौ यूपे और देश दुनिया की तमाम ताजातरीन ख़वरों के लिए गूगल प्लेश्टूर से आज जी डाउनलोड करें हमारा तेजी से उभरता न्यूज चैप डेली इंसाइडर